Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? आई होप अच्छे होंगे। तो गाइज आज हम बात करेंगे घर में प्रयोग किए जाने वाले तवा और कढ़ाई के बारे में। इन्हें घर में प्रयोग करते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, और अगर हम वास्तु की बात करें तो घर में रखी हुई बहुत सारी चीजों का प्रभाव हमारे जीवन पर पड़ता है। वास्तु दोष का प्रभाव सिर्फ ये नहीं होता है कि घर में खिड़की दरवाजे गलत दिशा में है तो उसका हमारे जीवन पर बुरा प्रभाव पड़ता है, बल्कि घर के बर्तन भी अगर सही तरह से प्रयोग में न लाए जाएं या इन्हें सही स्थान पर ना रखा जाए तो उससे भी वास्तु दोष उत्पन्न होता है और हमारे ऊपर उसका बुरा प्रभाव पड़ता है। ये बर्तन से भी शुभता और अशुभता हो सकती है और इनकी वजह से घर के सदस्यों को बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। आज मैं आपसे रसोई घर में सबसे ज्यादा प्रयोग किए जाने वाले तवा और कढ़ाई के बारे में बात करूंगी। तवा रसोई घर का सबसे महत्वपूर्ण अंग होता है। ऐसी कोई रसोई नहीं होती जहाँ पे तवा ना हो। अगर तवा ना हो तो घर में रोटी भी ना बने। का वास्तु के अनुसार भी बहुत ज्यादा महत्व है। अगर तवे को वास्तु के अनुसार रखा जाए तो ये हम बहुत शुभ फलदायी भी हो सकता है, और अगर इसे वास्तु के अनुसार इसे ना रखा जाए या कुछ बातों का ध्यान ना रखा जाए तो ये बहुत सारी परेशानियों को लेकर भी आ सकता है। सिर्फ इतना ही नहीं है, अगर तवे को सही ढंग से इस्तेमाल किया जाए और इसे सही तरह से रखा जाए तो ये भी धन दौलत को लेकर आ सकता है, परिवार में सुख समृद्धि लेकर आ सकता है, परिवार के सदस्यों की किस्मत को चमका सकता है। तो आइए जानते हैं तवे और कढ़ाई को प्रयोग करते समय हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। लेकिन उससे पहले एक बात, अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर कर दें, और अगर आपको लगे कि वीडियो यूजफुल है तो इसे शेयर करना ना भूलें, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो को आप जल्दी से जल्दी देख सकें, और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी नई आने वाली किसी भी वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो सबसे पहले जिस बात का हमें ध्यान रखना है वो ये कि जब आप सुबह उठें तो पहले तवे को साफ करें और फिर तवे को गैस पे रख के उसे हल्का सा गर्म करें और एक चुटकी नमक ले लें और उसके ऊपर उसे डाल दें और इसे हल्का सा गर्म कर लें। और उसके बाद हमें इस त-, तवे को उठाकर कपड़े से सिंक में उस नमक को झाड़ देना चाहिए, यानी कि उसे अच्छे से साफ कर देना चाहिए। इस उपाय को करने से जो भी नकारात्मकता होती है रात भर की, वो सारी की सारी झड़ जाती है और घर में बरकत बनी रहती है और माँ अन्नपूर्णा भी प्रसन्न रहती हैं। ये बहुत ही कारगर उपाय है और निरंतर इस उपाय को करने से घर धन धान्य से भरपूर रहता है और समृद्धि बनी रहती है।
अगली जिस बात का हमें बहुत ध्यान रखना है वो ये कि बहुत सारे घर में क्या होता है, खाना बनाने के बाद तवे को उठाकर गैस के पीछे रख दिया जाता है। लेकिन ऐसा हमें कभी भूल कर भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि तवे को गैस के पीछे सिर्फ तभी रखा जाता है जब घर में अशुभ दिन होते हैं, यानी कि किसी की मृत्यु हो जाती है, तब जो भोजन बनाया जाता है उसके बाद वो भोजन और तवा गैस के पीछे रखा जाता है। इसलिए कभी भी ना तो तवा और ना ही बना हुआ भोजन गैस के या चूल्हे के पीछे रखना चाहिए। ये बहुत ही अशुभ परिणाम लेकर आता है, इसलिए इस बात का ध्यान हमेशा रखें कि तवे को कभी भी गैस के पीछे ना रखें। तो अब आप लोग पूछेंगे कि तवे को गैस के पीछे नहीं रखना है तो कहाँ रखना है। तो जब भी आप खाना बनाएं तो तवे को, गरम तवे को उतारकर हमेशा अपने दाहिने हाथ की तरफ ही रखें। इसे लेफ्ट हैंड की तरफ भी नहीं रखना है और ना ही पीछे रखना है, इसलिए तवे को हमेशा राइट हैंड की तरफ रखें और इसे वहाँ तब तक रखा रहने दें जब तक तवा ठंडा ना हो जाए। एक बात का ध्यान और रखना है कि कभी भी तवे को आप खाना बनाने के बाद गैस पर रखा हुआ ना छोड़ें। ये ना सोचें कि जब ये ठंडा हो जाएगा तो हम इसे धो लेंगे। हमेशा तवे को उतारकर अपने दाहिनी तरफ रख दें और जब वो ठंडा हो जाए तो उसे धो लें। अगर हमारा तवा गैस पर ही रखा रहेगा तो इसका अशुभ परिणाम होता है और घर में धीरे-धीरे गरीबी का वास होने लगता है। अगली जिस बात का हमें ध्यान रखना है वो ये कि हमारा तवा कभी भी खुले में या बाहर नहीं रहना चाहिए, यानी कि अगर कोई व्यक्ति बाहर से अंदर आता है, हमारे घर पर आता है, तो सीधे उसकी नज़र हमारे तवे पर नहीं पड़नी चाहिए। इसलिए हमें अपने तवे को उठाकर किसी ऐसी जगह रख देना चाहिए, यानी कि अंदर कैबिनेट में, ड्रॉर में रख देना चाहिए, ताकि जो भी अगर कोई व्यक्ति हमारे घर में आए तो उसकी नज़र उस पर ना पड़े। अपने घर के तवे को हमेशा दूसरे लोगों की नज़र से बचाकर ही रखना चाहिए। एक बात का ध्यान और हमेशा रखना है वो ये कि तवे को कभी भी उल्टा कर कर ना रखें। ये बहुत अशुभ होता है और बहुत ही अशुभता लेकर आता है हमारे घर में। तो हमेशा तवे को खड़ा कर कर ही रखें, चाहे ड्रॉर में रखें, कैबिनेट में रखें, या आजकल तो बहुत सारे इस तरह के स्टैंड भी आते हैं जो कि हम अपनी किचन में लगा सकते हैं, जिसमें कि इसको खड़ा कर कर रख सकते हैं।
अक्सर खाना बनाते हुए हमारे तवे या कढ़ाई में कभी कुछ जल जाता है, लग जाता है या चिपक जाता है, तो ऐसे में हम क्या करते हैं कि उसको किसी चीज़ से खुरच कर और उसे साफ़ करने लगते हैं। लेकिन हमें कभी भी ऐसा नहीं करना चाहिए। तवा हो या कढ़ाई हो, उन्हें नुकीली चीज़ों से खुरच कर कभी भी साफ़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि तवा राहु को रिप्रेजेंट करता है और नुकीली चीज़ों से राहु हमेशा कुपित ही होते हैं, तो ये हमारे घर में बहुत ज़्यादा अशुभ परिणाम लेकर आते हैं। इसलिए कभी भी नुकीली चीज़ों से इन्हें ना खुरचें और ना ही उससे साफ करें। तो अब आप लोग कहेंगे कि अगर तवा और कढ़ाई में कुछ चीज़ें जल जाएं तो उन्हें कैसे साफ़ करें, अगर उन्हें नुकीली चीज़ों से खुरचेंगे नहीं तो फिर वो साफ़ कैसे होंगी। तो इसके लिए आप एक बड़े बर्तन में पानी भर के रख लें और उसमें उन्हें डुबाकर कुछ देर के लिए छोड़ दें, जिससे जो भी कुछ जला होगा वो सॉफ्ट हो जाएगा और फिर इसे आप आसानी से साफ़ कर सकते हैं। वैसे पुराने समय में तवे को साफ़ करने का जो तरीका था वो बहुत ही अच्छा था और उसके पीछे बहुत सारे कारण थे जो हम उस तरीके को अपनाते थे। और वो तरीका था ईंट के छोटे से टुकड़े से तवे को अच्छे से घिस कर साफ़ करना। इससे तवा साफ़ भी हो जाता था, चमक भी जाता था और उसे किसी, अगर वो जल भी जाए उस पर कोई चीज़, तो उसे नुकीली चीज़ से घिसने की ज़रूरत भी नहीं होती थी। हमारे घर में पुराने समय में दादी नानी माँ हमारी इसी तरह से अपने तवे को साफ़ करती थी। इस तरह से तवे को साफ़ करने के पीछे एक ज्योतिषी कारण भी है, वो ये कि जो ईंट होती है वो मंगल को रिप्रेजेंट करती है और तवा जो है वो राहु को प्रेजेंट करता है। तो इस तरह से तवे को अगर ईंट से घिसा जाता है तो उससे हमारा राहु शांत होता है और मंगल भी अच्छा होता है। लेकिन अगर आज के समय में इस तरह से ईंट ना मिले हमें, तो उसके लिए हम जो दिवाली पर दिए इस्तेमाल करते हैं उन दियों को घिस कर भी हम तवे को साफ कर सकते हैं। इस तरह से अगर रोज़ तवे को साफ किया जाएगा तो हमारे घर में माहौल भी शांतिपूर्ण रहेगा और मंगल के दोष भी हमारे घर में नहीं होंगे और सबसे बड़ी बात कि हमारा तवा भी चमकता रहेगा। तो आप लोग भी चाहें तो इस तरह से अपने तवे को चमका सकते हैं। इन सब चीज़ों के अलावा एक उपाय और करना चाहिए कि शाम को जब सारी रोटियां बन जाएं तो एक दो तीन इंच की एक छोटी सी रोटी बनानी चाहिए और उसे तवे पर डाल देना चाहिए। उसके बाद जब वो रोटी एक तरफ से सिक जाए तो गैस को बंद कर दें और उस रोटी को पलट दें। उसके बाद तवे को उठाकर आप अपने दाहिनी तरफ रख दें। जब तक तवा ठंडा ना हो वो रोटी उसी पर रख रखी रहने दें। सुबह इस रोटी को उठाकर आप पक्षी को डाल दें। ऐसा करने से सारी नकारात्मक ऊर्जा खत्म हो जाएगी और घर में सुख समृद्धि का वास होगा।
एक बात का ध्यान और रखें कि कभी भी गर्म तवे पर पानी नहीं डालना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से घर में मुश्किलें आने लगती हैं। ऐसा कहा जाता है गर्म तवे पर पानी डालने से जो छन छन की आवाज़ आती है वो घर के सदस्यों के बीच शोर उत्पन्न करती है, यानी कि उनमें लड़ाई झगड़े होने लगते हैं। इसलिए खाना बनाने के बाद तवे पर पानी तब तक ना डालें जब तक कि वो ठंडा ना हो जाए। ठंडा होने के बाद ही तवे को धोना चाहिए।
एक बात का ध्यान और हमेशा रखें कि अपने घर में एक लोहे का तवा जरूर रखें। आजकल क्या होता है, नॉन स्टिक तवों का प्रयोग होने लगा है, लेकिन लोहे का तवा जो है वो राहु ग्रह को रिप्रेजेंट करता है और राहु एक ऐसा ग्रह है जो हमें जमीन से आसमान तक ले जा सकता है और आसमान से जमीन पर भी ला सकता है। तवे के प्रयोग का जो प्रभाव होता है उसका प्रभाव सिर्फ हम महिलाओं के ऊपर ही नहीं पड़ता है, बल्कि परिवार के पूरे सदस्यों के ऊपर पड़ता है। वास्तु के अनुसार तवे और कढ़ाई की पवित्रता का भी ध्यान हमें बहुत रखना चाहिए, क्योंकि इन्हें कभी भी झूठा नहीं करना चाहिए। हमें डायरेक्ट ऐसे कि झूठा हम टुकड़ा कढ़ाई से लगा के खा लें या ऐसे नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऐसा माना जाता है जिस घर में तवे और कढ़ाई की साफ सफाई का और पवित्रता का ध्यान नहीं रखा जाता है वहां पर दरिद्रता आने लगती है, बीमारियां बढ़ने लगती हैं। और जहां पर इनकी साफ सफाई का पूरा ध्यान रखा जाता है, पवित्रता का ध्यान रखा जाता है, वहां पर परिवार के सदस्यों की उन्नति होती है, सुख शांति रहती है और समृद्धि होती है। और सबसे बड़ी बात, माँ अन्नपूर्णा वहां पर प्रसन्न रहती है, तो कभी भी धन धान्य की कमी वहां नहीं होती है। और घर में कभी भी टूटे हुए कढ़ाई या तवे का प्रयोग नहीं करना चाहिए। जैसे कि अगर किसी तवे का हैंडल निकल गया है लेकिन फिर भी हम उसका प्रयोग कर रहे हैं, या कढ़ाई का हैंडल टूट गया है फिर भी हम उसका प्रयोग कर रहे हैं, तो ऐसे बर्तन का प्रयोग वैसे भी घर में अच्छा नहीं होता है। और तवा और कढ़ाई तो कभी भी टूटे हुए प्रयोग करने ही नहीं चाहिए। इससे दरिद्रता बहुत जल्दी आती है, परिवार पर मुसीबतों का पहाड़ टूटने लगता है। तो हमेशा अपने घर में जो भी आप तवा और कढ़ाई रखें उन्हें साफ सुथरा, चमकदार और रखना चाहिए और उनकी पवित्रता का बहुत ध्यान रखना चाहिए। कभी भी गंदे तवे का प्रयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसका असर परिवार के सदस्यों की सेहत पर तो पड़ता ही है, साथ ही साथ हमारा राहु ग्रह भी खराब होता है। और जब राहु ग्रह खराब होता है तो परिवार पर बहुत सारी परेशानियां आने लगती हैं, बीमारियां बढ़ती हैं और परिवार के सदस्यों की सेहत तो खराब होती ही होती।